हेलो, तो स्वागत है तुम लोगों का एक तड़कती भड़कती सी डरावनी वीडियो में। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज हम टेस्ट करने वाले हैं minecraft की कुछ स्कैरी mysteries को जो कि लिटरली इंसेन है। जैसे कि क्या आज भी जायंट एलेक्स एक रहस्यमय सीड के अंदर कैद हो रखा है, और क्या सही में हमारे इस गेम में इतने सारे ब्लैक एंडरमैन्स के बीच एक व्हाइट एंडरमैन भी रहता है, एंड क्या राज है minecraft के एक डार्क वर्जन एरर 422 का। एरर 422 minecraft का सबसे क्रीपी वर्जन। कोई नहीं जानता इस दुनिया में कि ये वर्जन एग्जिस्ट कैसे करता है, और जिन लोगों ने भी इस वर्जन को खेला है उनके साथ ऐसे ऐसे क्रीपी ग्लिचेस हुए हैं कि बिलीव करना मुश्किल है। सो now मेरे को इस वर्जन को टेस्ट करके देखना था कि क्या क्या mysteries हैं इस वर्जन के अंदर, लेकिन ये वर्जन तो minecraft की ऑफिशियल वेबसाइट तक पे अवेलेबल नहीं है, बट मैं थोड़ी मानने वाला हूँ। कर लिया भाई डाउनलोड। ओके, तो मैं आ चुका हूँ minecraft के एक कर्स्ड वर्जन एरर 422 के अंदर, और ये देखो यहाँ पे ये सारा कितना ग्लिची ग्लिची हो रखा है minecraft का लोगो, और ये सब क्या है भाई। तो चलो अब इसके अंदर घुस के देखते हैं। नाउ मैं करने वाला हूँ एक वर्ल्ड को क्रिएट। वेट, ये सब क्या है? एक सेकंड, ये तो 3 वर्ल्ड हैं, बट लिटरली मैं इस वर्जन को पहली बार ओपन कर रहा हूँ और मेरे को कुछ अंदाजा नहीं है कि ये वर्ल्ड किसने बनाए हैं। एंड इन वर्ल्ड का नाम भी एरर 422 है, तो मेरे को पता नहीं यहाँ चल क्या रहा है। मैं कर रहा हूँ एक नया वर्ल्ड क्रिएट। ओके, तो मैं इस वर्ल्ड का नाम रखने वाला हूँ, क्या नाम रखूँ? एंटिटी रख देता हूँ ना। ओके डन है। मैं गेम मोड को चेंज क्यों नहीं कर पा रहा? अरे भाई क्रिएटिव करना है मेरे को। कोई बात नहीं, सह लेंगे, थोड़ा वर्ल्ड क्रिएट करते हैं अभी। ओके, तो फाइनली अपना वर्ल्ड क्रिएट हो चुका है एंड मेरे को स्पॉन करा गया स्नो बायोम में। एंड वेट, ये मेरे हार्ट और हंगर बार इतने ज्यादा फ्लिकर क्यों हो रहे हैं? देखो तो जरा कितना ज्यादा ग्लिची चल रहा है ये। वैसे मेरे को वर्ल्ड में कुछ ज्यादा चेंज तो दिख नहीं रहा है, बिल्कुल नॉर्मल वर्ल्ड लग रहा है। एंड मेरा प्लेयर भी बिल्कुल नॉर्मल है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा था उनका पूरा हेड ही कटा हुआ था, और एनिमल्स में भी सस्पिशियस कुछ लग नहीं रहा मेरे को। वेट वेट वेट, क्या तुमने ये चीज को नोटिस करा कि मेरा वर्जन minecraft 1.0.1 कट करके एरर 422 लिखा आ रहा है? सो मेरे को इस वर्ल्ड में अभी सर्वाइव करना है, तो इसके लिए सबसे पहले तो अपने यहाँ से वुड तोड़ लेता हूँ, because version कोई सा भी हो लेकिन minecraft की परंपरा तो परमानेंट ही रहने वाली है। तो ये आ गई मेरी पिकैक्स और ये आ गई एक्स। ओके, now मेरे बेसिक टूल्स तो बन चुके हैं और अब मैं जा रहा हूँ इस वर्जन को एक्सप्लोर करने। ओ वेट, वो मेरे सामने क्या है? एक सेकंड भाई, वो एरिया इतना ज्यादा डार्क कैसे है? चलो उसके पास जाके देखता हूँ कौन मिलता है वहाँ। ओ मेरे को जस्ट अभी वहाँ पे कुछ दिखा, वहाँ कोई तो है गाइस, गौर से देखो, क्या तुम्हें भी उसके अंदर कोई दिख रहा है?
Sorry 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 sorry.
तो ये मजाक को तो साइड में रखते हैं, लेकिन जैसे ही मैं उस जगह के पास गया मेरा गेम क्रैश हो गया और मेरे को सीधा होम स्क्रीन पे पटक दिया गया। सो मेरे को फिर से जाना पड़ेगा क्योंकि ओ एक सेकंड, मैंने मेरे वर्ल्ड का नाम एंटिटी रखा था और ये क्या है भाई? मैं तो एक नया वर्ल्ड बना रहा हूँ, मैं नहीं जाने वाला उस वर्ल्ड में वापस। वेल, मैं ये नए वर्ल्ड में आ चुका हूँ और मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि बहुत लोग मानते हैं कि इस वर्जन के अंदर एक बहुत ज्यादा कर्स्ड एंटिटी एग्जिस्ट करता है जिसका नाम है एरर 422। और minecraft की हिस्ट्री में इस एंटिटी को बस एक बार देखा गया है, वो भी 2009 में, हाँ आज से 12 साल पहले। और इसीलिए किसी को भी कुछ भी नहीं पता इस एंटिटी के बारे में और ना ही इसकी पावर्स के बारे में। वेल, मेरे को नहीं पता कि मेरे को वो एंटिटी दिखेगा या नहीं। ओ वो सब क्या है? वेट, वहाँ आसमान में ये सब है क्या? मेरे को उसके पास जाके देखना पड़ेगा। ओके ये देखो, ये सारे कैक्टस हवा में कैसे लटके पड़े हैं। ओ भाई साहब, ये कितना ज्यादा क्रीपी दिख रहा है, ये कितनी ज्यादा कर्स्ड बायोम है। और वेट, ये कैक्टस असली भी हैं, इससे डैमेज लेके ओके डैमेज तो हो रहा है मेरे को। और क्या ये सैंड ब्लॉक भी हवा में रुक, नहीं ये नहीं रुक रहा भाई। कैक्टस लगा के देखता हूँ। ओके कैक्टस उड़ रहा है। एंड ये नजारा कितना ज्यादा स्केरी है। और मैं इस बायोम को एक्सप्लोर कर ही रहा था तभी मेरा गेम एक और बार क्रैश होता है और तभी मेरी स्क्रीन पर लिखा आता है आउट ऑफ मेमोरी। बट मेरे पीसी के अंदर बहुत सारा स्टोरेज खाली था, बट फिर भी ये पता नहीं क्या हुआ मेरे साथ। और उसके बाद मैं एक और वर्ल्ड बनाता हूँ एंड गेस what, मेरे साथ क्या हुआ, मेरी मुंडी ही गायब हो गई इस बार। पता नहीं ये क्या क्या हो रहा है इस वर्जन में, और मेरे तो समझ नहीं आ रहा है ये स्टीव चल कैसे रहा है बिना खोपड़ी के। और इसके बाद मेरे साथ बहुत ही अजीब चीज होती है, लाइक मेरे को दिखते हैं ये बहुत सारे लिली पैड जो कि हवा में फ्लोट कर रहे हैं। और उसके बाद मैं इनके ऊपर चढ़ा और ये बिल्कुल असली लिली पैड थे जो कि हवा में फ्लोट कर रहे थे, पता नहीं कैसे। एंड मेरे को कोई आइडिया नहीं है ये इतनी ज्यादा ब्रोकन स्वॉम्प बायोम कैसे है, पता नहीं कौन कर रहा है ये सारी चीजें। जाइंट एलेक्स। तो minecraft में जाइंट एलेक्स एक बहुत बड़ा एंटिटी है जिसकी मिस्ट्री आज तक अनसॉल्व्ड है और इसकी शक्ल तुम लोग यहाँ पे देख ही सकते हो। और इसी के रिलेटेड ये ऑफिशियल विकी पे एक आर्टिकल है जिसमें लिखा हुआ है कि इसकी हाइट 12 ब्लॉक्स तक की है। और इस वेबसाइट पे जाइंट एलेक्स के वर्ल्ड का सीड भी अवेलेबल है जो कि है ये। एंड इस वेबसाइट के हिसाब से अगर तुम अपने minecraft में ये वाला वर्जन 1.12 लगाने के बाद अगर हम ये वाला सीड अपने वर्ल्ड में एंटर करके क्रिएट करते हैं तो हम उस जगह चले जाएंगे जिस जगह पर जाइंट एलेक्स कैद है। ओके, तो मैंने minecraft का 1.12.2 वाला वर्जन खोल लिया है एंड ये चीज बहुत ज्यादा स्केरी होने वाली है। फिलहाल मैं ये वर्ल्ड का कुछ नाम रखता हूँ, मैं रखूंगा एलेक्स मिल जा। ओके then अब मैंने वो वाला सेम सीड भी यहाँ पे एंटर कर दिया है एंड मेरा वर्ल्ड अभी क्रिएट हो रहा है। ओके, ओ लगता है ये एक आइलैंड है। ओ हाँ, ये एक आइलैंड है। एंड वो देखो उधर एक ओशियन मोन्यूमेंट भी है। बट इस आइलैंड पे मेरे को जाइंट एलेक्स नहीं मिलने वाला क्योंकि उस वेबसाइट के हिसाब से जाइंट एलेक्स मेन लैंड पे रहता है। तो सबसे पहले मेरे को यहाँ से बाहर निकल के मेन लैंड पे जाना पड़ेगा और उसके लिए मेरे को कुछ टूल्स वगैरह चाहिए। तो मैं सबसे पहले तो यहाँ से ये थोड़ा सा वुड तोड़ लेता हूँ और अब इस वुड से बना लेता हूँ सबसे पहले अपने एक स्वॉर्ड। Then ये आ गई मेरी पिकेक्स और ये आ गई मेरी एक्स। एंड वेट, मेरे को बहुत दूर तक पानी से तैर के जाना पड़ेगा, तो इससे बढ़िया मैं यहाँ पे अपने लिए एक बोट क्राफ्ट कर लेता हूँ। ओके, ये आ गई मेरी बोट। एंड हाँ, मेरे को अभी याद आया कि उस वेबसाइट पे लिखा हुआ था कि अपनी रेंडर डिस्टेंस 6 चंक ही रखनी है। सो ये कर लिए मैंने अपने रेंडर डिस्टेंस 6। और एक और कंडीशन थी कि डिफिकल्टी भी पीसफुल होनी चाहिए। ओके, तो जैसे जैसे वेबसाइट पे था मैंने सब कुछ वैसे ही सेट कर लिया है और ये रखी मैंने बोट। एंड चलते हैं अब सीधा मेन लैंड की तरफ जाइंट एलेक्स को ढूंढने। ओके ओके ओके, तो शायद से यही एरिया है जहाँ पे जाइंट एलेक्स रहता है। ओके, तो वो रही वो स्वॉम्प बायोम जहाँ पे जाइंट एलेक्स होना चाहिए। बट उससे पहले अगर उस जाइंट एलेक्स ने मेरे से पंगे ले लिया और मैं तो उससे बहुत बुरी तरह से पिट जाऊंगा क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं सस्ते वुड के टूल से उससे लड़ भी सकता हूँ। तो मेरे को इधर यहाँ पे स्टोन तो मिल चुका है। ओके, मैंने अब इनफ स्टोन माइन कर लिया जिससे कि एटलीस्ट मैं अपने टूल्स को तो अपग्रेड कर ही सकूं। सो ये बन गई मेरी स्टोन की पिकैक्स और माइन करना पड़ेगा अभी तो। ओके ओके, तो मेरे टूल्स तो अपग्रेड हो चुके हैं और कम से कम अब मैं जाइंट एलेक्स को मुंह दिखाने लायक तो बन चुका। ओके, तो वो रही सामने स्वॉम्प बायोम और उस वेबसाइट के हिसाब से इसी मेन लैंड पे रहता है giant Alex. Wait wait wait, मैं जाइंट एलेक्स को सामने से ढूंढ रहा हूँ और कैसा होगा उसने मेरे को पीछे से धप्पा कर दिया। भाई मैं तो डर जाऊंगा यार। ओके, तो मैं इस बायोम में तो आ चुका हूँ बट मेरे को ओ वेट, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकेंड, क्या तुम लोग भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ? नो वे, ओ भाई साहब ऐसा कैसे हो सकता है? ये यहाँ पे जायंट एलेक्स के फुटप्रिंट्स, और इधर देखो एक और सेम साइज का ही फुटप्रिंट। और एक मिनट, अगर ये यहाँ पे है तो वहाँ पे भी हो। ओ भाई साहब इधर भी है, और मेरे ख्याल से इसका दूसरा पार्ट भी ओके इधर ही है। ये देखो, लाइक इसका मतलब जायंट एलेक्स इसी रास्ते से गया है। गाइस मेरे को कोई आइडिया नहीं है ये गड्ढे नेचुरल है या कैसे बने हैं, मेरे को कुछ नहीं पता और मैं इस बारे में बिल्कुल भी कंफर्म नहीं हूँ। लेकिन आप लोग मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं कि आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, आपके क्या ओपिनियन है, कमेंट करके बता देना। तो बहुत लोग मानते हैं कि प्यूडीपाई की एक वीडियो में जो ये वाइट चीज़ है ये एक वाइट एंडरमैन है। एंड इसी वाइट एंडरमैन से रिलेटेड एक आर्टिकल भी है जिसके हिसाब से minecraft के अंदर वाइट एंडरमैन एग्जिस्ट करता है। एंड ये फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ था आज से 6 साल पहले एक प्लेयर के साथ। तो ये बंदा अपने वर्ल्ड के अंदर स्ट्रॉन्ग होल्ड को ढूंढ रहा होता है और जब उसको स्ट्रॉन्ग होल्ड मिल जाती है तो ज़ॉम्बी से फाइट करते टाइम उसको पीछे की साइड दिखता है एक वाइट एंडरमैन जिसकी ग्रीन कलर की आंखें होती हैं और वो वहीं घूम रहा होता है। लेकिन ये बंदा बहुत कोशिश करता है उस एंडरमैन से बचने की, बट फाइनली वो वाइट एंडरमैन इस बंदे को खत्म कर देता है। ओके, तो मैं इस चीज को टेस्ट करने वाला हूँ कि क्या सही में minecraft के अंदर व्हाइट एंडरमैन एग्जिस्ट करता है या नहीं। तो मैं आ चुका हूँ इस वर्ल्ड में और मेरे को इधर सबसे पहले ढूंढनी पड़ेगी स्ट्रॉन्ग होल्ड, क्योंकि उधर ही मेरे को व्हाइट एंडरमैन मिल सकता है। ओके, तो मेरे को अभी तक इधर कोई भी स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं दिखा है। वो नीचे स्ट्रॉन्ग, ओके हाँ वो स्ट्रॉन्ग होल्ड है। यस, मेरे को स्ट्रॉन्ग होल्ड तो मिल चुका है। एंड ये रही एंड पोर्टल। तो व्हाइट एंडरमैन को होना तो इधर ही चाहिए because वो मेन एंड पोर्टल रूम के पास ही भटकता रहता है। और इसके आसपास भी चेक कर लेता हूँ, है क्या व्हाइट एंडरमैन? ना इधर नहीं है, नहीं, नहीं है। ऑल राइट, तो मैंने एंडरमैन का स्पॉन एग ले लिया और अब मैं यहाँ पे धड़ाधड़ एंडरमैन स्पॉन करता रहूंगा। ये ले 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 और ओके ओके ओके। एंड अभी तक तो मेरे को कोई भी व्हाइट एंडरमैन दिखा नहीं है। मैं स्पॉन करता रहूंगा, मैं नहीं रुकने वाला, अभी बहुत सारे स्पॉन करने वाला हूँ मैं। ओके, तो इधर अभी मैंने 100 से भी ज्यादा एंडरमैन स्पॉन कर दिया और बाकी सारे तो इधर उधर टेलीपोर्ट भी हो चुके हैं। बट अभी तक मेरे को जो चाहिए व्हाइट एंडरमैन वो अभी तक भी नहीं दिखा है। एक सेकंड, मैंने यहाँ सारा चेक कर लिया बट मेरे को यहाँ दिखा नहीं है, तो मैं एंड में जाके देखता हूँ, क्या पता मेरे को एंड में व्हाइट एंडरमैन मिल जाए। और इधर एंड में भी कुछ भी मेरे को नहीं दिखा है अभी तक, व्हाइट एंडरमैन का कोई नामो निशाना नहीं है। एंड इसके बाद मैं एंड से वापस आ जाता हूँ। एंड गेस what, मेरे को वापस आने के बाद क्या दिखा? लाइक अगर मैं किसी भी नॉर्मल ब्लैक एंडरमैन को स्पेक्टेट करता हूँ तो उस एंडरमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे एंडरमैन व्हाइट एंडरमैन दिख रहे थे और ये सेम वैसे ही व्हाइट एंडरमैन थे, ग्रीन कलर की आंखें और सब कुछ सेम। तो हाँ, हम इस चीज को ट्रू कह सकते हैं कि minecraft के अंदर व्हाइट एंडरमैन एग्जिस्ट करता है, बट एंडरमैन के पीओवी से। तो अगर तुम लोग को और ऐसी minecraft की mysteries के बारे में जानना है तो मेरे को कमेंट करके बता देना और ऐसी धांसू वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर ही देना। तो चलो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, बाय बाय।